सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल विने बाइलोजी को ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक सबसे तहले को दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं चक्टर फाइफ के अंदर याने की 11 क्लास का चक्टर फाइफ मॉरफालोजी और फ्लारिम प्लांट्स के हम बह आप पर किसी topic concept समझ नहीं रहे हैं अभी जो हम वीडियो बना रहे हैं यह बना रहे हैं for need student क्योंकि उन्हें चाहिए कि जो भी एक्जामपल anxiety में दिये हैं वो हमें याद हो जाए अभी मैं आपको कोई concept clear नहीं करा रहा है मैं आपको chapter wise जितने यहां पर एक एक वीडियो शायद दो मिंट का हो या एक मिंट का हो मैंने सारी ट्रिक्स एक में नहीं डाली क्योंकि इससे confusion हो जाती है कि chapter की tricks है किसकी नहीं है तो आपको particular chapter की tricks आपको मिलेगे तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं फान्य टेक्सी यहां पर alternate के लिए हम याद करेंगे क्या आद करेंगे मस्का ऑपोजिट के लिए जी ओसी और होल्ड के लिए byTadw forgive अब यह क्या है देख है समझते देख है क्या है आपकी लवंट्स्यास में आपकी 11 खenser स्थिगमें एक पुर falls एक प्राइप चे और लब आपकी एक requirement है कि teacher आज जो नया चप्टर पढ़ा है वो क्या पढ़ा है general organic chemistry तो आप teacher को मसका लगा रहे हो कि teacher क्या करा है general organic chemistry और teacher आपसे क्या रहा है कि मसका मत लगा हो general organic chemistry आज बैसे भी मैं आपको करा दूगा सो क्या बोलेंगे मसका मत लगाओ general organic chemistry आज वैसे भी मैं आपको करा दूगा यह teacher आपसे कह रहा है आप teacher को मसका लगा रहे हो कि वो आपको GOC कर रहा है लेकिन teacher आपसे क्या कहता है मसका मत लगाओ अब मैं जनरल organic chemistry आज वैसे भी आपको करा दूगा है यहाँ पर इनका मतलब क्या है यह मतलब हो गया alternate mustard हो गया m s4 sunflower हो गया सिफोर चाइना रोज हो गया जी ओसी में यह आपका ओ गया पोजिट जी फोर गवावा हो गया सिफोर केलो ट्रॉपिस हो गया और यहाँ पर एफोर एलस्टोनिया हो गया यहाँ पर क्या बोलेंगे मस का मतलब हो जर्नल और अर्गेनिक एमिस्ट्री आज वेसी में आपको करा दूँगा है ओके दोस्तों